नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं learn well चैनल। दोस्तों, मैं आज आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त TDL फाइल लेकर आया हूं, जिसको देख के आप खुश हो जाएंगे। तो ये है हमारे पास में see and change voucher details करके। तो इसके थ्रू आप सभी वाउचर्स के सभी डिटेल्स को आप चेंज कर सकते हैं, यानी कि आपका वाउचर नंबर, वाउचर टाइप या उसका नरेशन, ये सभी चीज़ें, डेट वगैरह आप चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो मेरे पास में TDL फाइल है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने क्या किया हुआ है, मैंने गेटवे ऑफ टैली में ही इसको ऐड कर दिया है। मतलब आपके टैली के मेन स्क्रीन में ही ये बटन आपको एक टैब दिखेगा और इसमें मैंने अल्टर का यूज किया हुआ है, अल्टर करने के लिए, ताकि आपका अल्टर हो सके। उसके अलावा फिर यहाँ पे जो मैंने यूज किया हुआ है नरेशन, यहाँ पे लिख दिए हैं स्टोरेज नरेशन करके और स्टोरेज आपका वाउचर टाइप करके। तो ये स्टोरेज का यूज करने से आप वहाँ पे चेंजेस कर सकते हैं और आप जब भी सेव करेंगे तो आपका टैली के अंदर में वो डिटेल्स चेंज हो जाएगा। जैसे हम लोग जब भी कोई रिपोर्ट बनाते हैं डिस्प्ले करने के लिए, तो वहाँ पे हम लोग ऐसा सेट एज डॉलर के साथ में उसका फील्ड लिखते हैं, इसका नाम। लेकिन यहाँ पे हम लोग क्या यूज करेंगे कि स्टोरेज करके, स्टोरेज करने के बाद में जो भी हम लोग नाम लिखेंगे वो हम चेंज कर सकते हैं वापस से। तो चलिए इसको टैली में लोड करते हैं और देखते हैं कि कैसे क्या ये वर्क करेगा। तो टैली में लोड करने के लिए इसको, इसका पथ हम लोग कॉपी कर लेते हैं। यहाँ प्रॉपर्टी में जाके सिक्योरिटी से यहाँ इसको पूरा पूरा पथ कॉपी करेंगे। इसको आप Tally E R P nine, Tally Prime दोनों जगह आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको tally Prime में हेल्प में TDL एंड एड ऑन के अंदर में यहाँ मैनेज लोकल TDL करके बटन दिख जाता है। तो यहाँ पे जो भी खाली जगह है लास्ट में आप वहाँ पे इस पथ को पेस्ट करके सेव कर दीजिए। बाकी आप सेलेक्ट करके भी चूज कर सकते हैं TDL फाइल को। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ मेन स्क्रीन में हमारा अल्टर Voucher Detail करके ये शो हो रहा है। तो यहाँ पे इस पे चले जाएंगे अल्टर Voucher Detail में, तो हमारे पास ऐसे वाउचर्स की लिस्ट खुल जाएगी। तो यहाँ पे जो भी आपके वाउचर्स रहेंगे आपके सामने दिखने लगेंगे। अगर आपके ट्रांजैक्शंस बहुत ज़्यादा हैवी रहते हैं तो आप शुरू में ही यहाँ पे पीरियड अपना चेंज कर लीजिए। यहाँ जैसे करंट पीरियड जो है आप एक ही मंथ का डाल के चलिए, क्योंकि अगर आप एक साथ पूरा डेटा खोल देंगे तो हो सकता है टैली आपका हैंग हो जाए उस समय। लेकिन ये बहुत ज़्यादा फास्ट खुलता है, इसमें वो ऐसा हैंग नहीं होना चाहिए। तो अभी जो भी हमारे पास इस तरीके से वाउचर डिटेल्स आ जाते हैं तो हम लोग इसका कुछ भी डिटेल यहाँ पे चेंजेस कर सकते हैं। जैसे अभी ये वाला कोई सा भी एक मैं वाउचर सेल्स का हो या पेमेंट का हो, किसी भी चीज़ का हो, जैसे मैं पेमेंट का ही ये वाला उठा लेता हूँ वाउचर नंबर सेवन करके। तो सबसे पहले मैं इसका डेट चेंज कर देता हूँ, इसको मैं दो सितंबर में कर देता हूँ।
ठीक है, मैंने यहाँ दो सितंबर कर दिया और इसका मैं वाउचर नंबर कर देता हूँ ऐसा करके। इसका जो पेमेंट वाउचर टाइप है इसको भी मैं चेंज कर देता हूँ, जर्नल कर देता हूँ। तो जब भी आप वाउचर टाइप चेंज करिए तो आप ध्यान दे के करिए। जैसे अगर आप पेमेंट को रिसीप्ट करेंगे तो वाउचर टाइप तो आपका चेंज हो जाएगा, लेकिन वहाँ पर आपका जो डेबिट वाला लेजर है तो डेबिट में ही रह जाएगा, क्रेडिट वाला लेजर क्रेडिट में ही रह जाएगा। तो अभी जैसे मैं पेमेंट को अगर जर्नल कर रहा हूँ तो ये चल जाएगा, अगर मैं जर्नल को पेमेंट करूँगा तो वो चल जाएगा, क्योंकि वहाँ पे हमारा जो फर्स्ट जो वाउचर लेजर रहता है वो डेबिट में ही रहता है दोनों का। तो आपको ये चीज़ ध्यान देनी पड़ेगी। और यहाँ पे आपको जो भी नरेशन डालना है, जैसे मैं यहाँ पे बीइंग बिल रेज्ड कर देता हूँ, ये मैंने नरेशन कर दिया। अमाउंट के लिए मैंने इसको नहीं सेट करके रखा हुआ है क्योंकि अमाउंट में आपके बहुत सारे डेबिट क्रेडिट हो सकते हैं, तो वहाँ पे आपको सेव नहीं करने देगा। फिर उसके बाद तो अभी ये जैसे जितने भी आपको डिटेल्स चेंजेस करने हैं आप उसको चेंज कर लेंगे। जैसे मैं यहाँ पे सेल्स का भी एक डिटेल चेंज कर देता हूँ, इसको भी मैं दो सितंबर में कर देता हूँ। और यहाँ पे नरेशन नहीं डला हुआ है तो मैं इसमें नरेशन डाल देता हूँ। आप यहाँ पे कॉपी पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तो अभी जितना भी आपको डिटेल्स चेंज करना है आप चेंज करने के बाद में या तो आप इसको एंटर एंटर करके एक्सेप्ट करा सकते हैं, या फिर आप यहीं पे कंट्रोल ए प्रेस करेंगे तो ये आपका सेव हो जाएगा। सेव होने के बाद में अब हम चलते हैं इसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे डेट चेंज कर देता हूँ क्योंकि मैंने इसको दो सितंबर में चेंज किया था। तो अभी हम लोग देख सकते हैं हमारा जो पाँच लाख वाला वाउचर पेमेंट में पड़ा हुआ था, अभी ये आपको जनरल के थ्रू दिख रहा है जर्नल में। और यहाँ पे बीइंग बिल रेज्ड करके जो हमने नरेशन लिखा हुआ था वो नरेशन भी आ गया। तो अपना वाउचर टाइप, वाउचर नंबर भी अपना चेंज हो चुका है। और सेम ऐसे सेल्स वाले में हमने नरेशन वगैरह नहीं डाल के रखा था, तो यहाँ पे मैंने बीइंग सेल्स करके लिखा, वो अपना नरेशन भी सेट होके यहाँ पे स्टोर हो गया आपका टैली के अंदर में। तो इस तरीके से आप जितने भी वाउचर्स का चाहें, जिस भी टाइप के वाउचर्स का चाहें, किसी में कुछ फील्ड गड़बड़ है, कुछ नरेशन नहीं डला है, वाउचर नंबर नहीं डला है, तो इस तरीके से आप सारे डिटेल्स को आप सेट कर सकते हैं। तो मैं इसका लिंक दे रहा हूँ दोस्तों, आप इसको डाउनलोड करिए, बहुत ही बढ़िया चीज़ है, यूज करिए इसको। और भी अगर कोई हेल्प लगे तो आप कमेंट ज़रूर करिए, मैं कोशिश करूँगा उसको पूरा करने का। तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स लोग के साथ में, ताकि और लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि मैं ऐसी ही चीज़ें आपके लिए हमेशा लाते रहता हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।